तो हेलो फ्रेंड्स रॉकम बैक टूओ हावर डू इट और आज हम बात करने वाले हैं कि हम मैंने फ्लास्टिक昨ap कमा सकते हैं या एंडिया वैं बहुत ही पूंध है इंडिस्ट्री और आप अगर नजर डालने तो प्लास्टिक यही प्लास्टिक आपको नजर आएगा आप एक इंजेक्शन से लेकर कोई भी केस या फिर सोप कंटेनर या फिर वाटर बॉटल चेर्ज अब कहीं भी देखें तो यह सब प्लास्टिक की बनी हुई है तो आप प्लास्टिक मैनुफेक्ट्रिंग करके कितना कमा सकते हैं तो यहां पास देखें एक छोटी सी वीडियो यह वीडियो फ्रेंट्स यही वो वीडियो जना आपको दिखाने बाला था और आप देख सकते हैं कि यहां बॉटल मैनुफेक्ट्रिंग हो रही है प्लास्टिक की बाटरी बन से बन रही है मैं आप पर बात बता देना चाहता काफी बड़े स्केल पर बना जा रहा है यहां पर देख सकते हैं अगर आप अउजर्व करें तो आपके घर के अंदर देखें तो इत्ते सारे प्लास्टिक के अगे इनमें से कोई भी एक किसी चीज का भी काम स्टार्ट कर सकते हैं आप चाहें तो चेयर मैनुफेक्ट्रिं में भी बहुत अच्छा पैसा कमा रहे हैं तो यह देख रहें आप एक एक बार में कितने हैं तीन चार यूनिट कम से कम निकाल रहे हैं काफी बड़े स्केल पर काम किया जा रहा है यहां प्रिंटिंग और यह बाटिल की यह सारी मशीन हैं जो काम आती है प्रोडक्शन में इस मशीन में आप देख रहे हैं एक विदिन सेकेंड एक बार में कम से कम पचास बाटल निका ली है अब यहां पे पैकिंग हो रही है वाटल की यह कांटिंग एन पैकेजिंग जोनों यहीं करके फिर यहां पे होलसेल रेट्स पे होलसेलर पे डिलिबर्ट कर दिया जाता ह यह बेसिक चेक्स हैं जो मैनुफेक्ट्रिंग में किये जाते हैं जो कि रिक्वायर्ट है यह सारे चेक्स होने के बाद फिर इनकी पैकिंग करके डिलोगर कर दिया जाता है तो मैं आपको यह बता जाता हूं कि यह काफी बड़े स्केल पर किया जा रहा है जो कि आप अपने घरों में छोटे स्केल पर भी स्टार्ट कर सकते हैं एक मशीन डाल सकते हैं एक से लेक एक या दो मशीन और उससे अपना काम स्टार्ट कर सकते हैं जहां पर आगर आपको स प्रेंस